इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Posch Tea Tree -Anti Dandruff Shampoo 100% जैविक है और असली अर्क से बना है। पॉश उत्पाद पूरी तरह से प्राकृतिक अवयवों के साथ आते हैं। टी ट्री ऑयल, तुलसी, एलोवेरा और भृंगराज के साथ Posch Tea Tree -Anti Dandruff Shampoo प्रभावी रूप से रूसी को हटाने, बालों को चिकना, चमकदार, रेशमी बनाने और उम्र बढ़ने के प्रभाव को कम करने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, टी ट्री ऑयल स्कैल्प को हाइड्रेट करने के लिए एक आवश्यक घटक के रूप में कार्य करता है। इसका मॉइस्चराइजिंग प्रभाव खोपड़ी को सूखने से रोकता है और इस प्रकार शुरू में खोपड़ी पर सफ़ेद पपड़ी की संख्या कम करता है और अंततः उन्हें हमेशा के लिए खत्म कर देता है। दो, चाय के पेड़ का तेल अपने जीवाणुरोधी गुणों के कारण आपके सिर में फिर से रूसी, फंगल संक्रमण और खमीर वृद्धि की समस्याओं को रोकने में मदद करता है। तीन, तुलसी दैनिक उपयोग पर आपके बालों से रूसी को हमेशा के लिए मिटाने की प्रक्रिया शुरू करने में एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करती है। चार, तुलसी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन के सिर की त्वचा के रूखेपन को दूर करने में मदद करते हैं। पाँच, तुलसी एक ठंडा प्रभाव लाती है जो आपके सिर और बालों को पूरे दिन ताजगी का एहसास कराती है और पसीने और गंदगी से होने वाली चिपचिपाहट को रोकती है। छह, एंटी डेंड्रफ शैम्पू में तुलसी के अर्क में मौजूद इलेक्ट्रोलाइट्स और फाइटोन्यूट्रिएंट्स बालों की गुणवत्ता में सुधार करने और उन्हें स्वस्थ, चमकदार और अधिक चमकदार बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सात, Posch Tea Tree -Anti Dandruff Shampoo में एलोवेरा एक और आवश्यक घटक है। इसमें एलोइन पाया जाता है जो स्कैल्प के रूखेपन को दूर करने और स्वस्थ बालों को बढ़ावा देने के लिए जिम्मेदार है। आठ, एलोवेरा जूस का गाढ़ा मॉइस्चराइजिंग प्रभाव कई महत्वपूर्ण खनिजों और विटामिनों के साथ आता है जो सिर की रूसी को आसानी से रोक सकते हैं। नौ, भृंगराज रूसी की ऐसी समस्याओं से छुटकारा पाने और बालों को सामान्य से अधिक चमकदार और स्वस्थ बनाने के लिए कुशलतापूर्वक काम करता है। दस, बालों की मात्रा बढ़ाने और बालों के नुकसान को कम करने के लिए भृंगराज अर्क आयुर्वेद क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये सूखी खोपड़ी और सफ़ेद पपड़ी से छुटकारा पाने के लिए खोपड़ी में रक्त परिसंचरण को बढ़ाने में भी मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।